नमस्कारम सद्गुरु। सद्गुरु पंचभूत यानी पाँच तत्वों में एक तत्व आकाश यानी space है। आपके एक YouTube वीडियो में मैंने आपको ईथर के बारे में बात करते सुना है। आपने आकाश या space को ईथर कहा है। अभी टाइम ट्रैवल के बारे में बात करते हुए भी आपने space का ज़िक्र किया है, तो इस ईथर और आकाश में मैं कंफ्यूज हो गया हूँ।
मुझे खुशी है कि आप कंफ्यूज हैं, क्योंकि कंफ्यूजन उन बेवकूफ़ी भरे निष्कर्षों से कहीं बेहतर है जिन्हें आप बनाते हैं।
Because confusion is a much better state conclusions.
कंफ्यूजन मतलब आप अभी भी खोज कर रहे हैं, यह अच्छी बात है। मैं आपको कंफ्यूज्ड ही रखना चाहता हूँ।
That's my intent, confused. <laughs> Yeah, because I want you to be seeking.
हाँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप हमेशा खोज करते रहें।
Always. Nobody said Akasha.
किसी ने नहीं कहा कि आकाश space है, हमने कहा कि आकाश ईथर है। यह सटीक अनुवाद नहीं है, मगर काफी हद तक ठीक है।
That's not an appropriate translation.
ईथर space नहीं है।
Ether is not space. Ether is a certain dimension, existence, subtle.
ईथर अस्तित्व का एक ऐसा आयाम है जो सूक्ष्म है। जब हम कहते हैं space तो हम काल या अनस्तित्व के बारे में बात कर रहे हैं।
Space, we are talking about kala or non-existence. We are talking about she, wa, that which is not.
हम बात कर रहे हैं शी व के बारे में, वो जो नहीं है।
When we say Akash, talking about here you are.
जब हम कहते हैं आकाश तो हम उसके बारे में बात कर रहे हैं जो है। आप यहाँ एक इंसान के रूप में हैं।
Here you are
यहाँ स्थूलता से सूक्ष्मता तक पहुँचने के बहुत से स्तर मौजूद हैं।
There are many levels from grossness to subtleness here.
अगर आपको कब्ज है
If you have constipation, you still have something gross inside you.
तो आपके अंदर अभी भी कुछ स्थूल है। हम्म? इसके ऊपर शरीर के कुछ ज्यादा सूक्ष्म पहलू मौजूद हैं।
Above that, there is little more refined aspects above.
उसके ऊपर फेफड़ों में भरी हुई हवा है, उसके ऊपर दिमाग है, विचार, भावनाएँ और तमाम चीजें हैं।
Above that, there's lung, above that is brain and thought and
साथ ही जीवन अंदर बाहर होता रहता है।
and there is out, and there is involved.
इसमें आकाश भी शामिल है।
There is water, there is physical material, air, there is temperature,
जल है, भौतिक पदार्थ है, हवा है, तापमान है, अग्नि है और आकाश है।
there is Akash.
ये सभी इसका हिस्सा हैं।
Don't try to understand that, just get this right, because this is made, this is a mini cosmos.
उसे समझने की कोशिश मत कीजिए, बस इसे जान लीजिए, क्योंकि ये अपने आप में एक छोटा ब्रह्मांड है। तो अगर आप इसे अच्छे से जान लेते हैं तो आप उसे भी जान लेंगे, क्योंकि आज इसके बारे में कोई सवाल नहीं रहा।
So if you perceive this right, you know that today there is no question about it. We've always been saying this dimension, but today modern physics has come up with what is called structural theory, which is talking about how the design factor in the universe, whether it's atomic or cosmic, is fundamentally same design.
योग में हम हमेशा से इसकी बात करते रहे हैं, मगर आज मॉडर्न फिजिक्स भी बात कर रहा है संरचना के सिद्धांत के बारे में। इसमें बताया गया है कि ब्रह्मांड की मूल संरचना, चाहे वो एक अणु हो या पूरा ब्रह्मांड, इसके डिजाइन मूल रूप से एक जैसी ही है।
आप एक इंसान के रूप में इस आकार में हैं।
You as a human being with this kind of form, a grasshopper, an earthworm, a bird, a crawling creature somewhere,
झींगुर, केंचुआ, पक्षी, रेंगने वाला कोई जीव, आप सभी की फंडामेंटल डिज़ाइन एक ही है, अणु से लेकर ब्रह्मांड तक।
all of you have the same fundamental design. From atomic to cosmic, the fundamental design is same.
हर चीज़ की मूलभूत डिज़ाइन एक ही है।
The complexity and sophistication of how this design evolves into multiple forms is different.
ये डिज़ाइन अलग अलग रूपों में कैसे विकसित होती है, उसकी जटिलता और बारीकी अलग अलग होती है।
Your design is far more complicated and sophisticated compared to that of an amoeba, but fundamental design is still same.
आपकी बनावट किसी अमीबा की बनावट से कहीं ज़्यादा जटिल और बेहतर है, मगर मूलभूत बनावट फिर भी एक ही है।
Only the complexity is increasing.
सिर्फ़ जटिलता बढ़ रही है।
So you don't go about trying to observe the cosmos because you don't have a gallery to cosmos.
तो आप ब्रह्मांड को देखने की कोशिश न करें, क्योंकि आप किसी ऐसी गैलरी में नहीं बैठे हैं जहाँ से बैठकर पूरा ब्रह्मांड नज़र आ जाए।
You cannot.
ऐसी कोई जगह नहीं है जहाँ बैठकर आप ब्रह्मांड को देख सकें।
No place that you can sit and observe cosmos.
असल में आप अपने अंदर घटित होने वाली चीज़ों के अलावा किसी भी चीज़ को नहीं देख सकते।
And in fact, you cannot observe anything except what happens within you.
भले ही आप टेलीस्कोप से किसी तारे को देखें, वो तारा आपको वैसा ही दिखता है जैसी उसकी छवि आपके मन में बनती है।
Even if you take a telescope and look at the star, the star is happening only the way in your mind, isn't it?
है ना? हाँ? आप किसी भी तारे को नहीं देखते।
You don't see any star. This is the reason why you see stars which don't actually exist.
यही वजह है कि आपको वो तारे दिखाई देते हैं जिनका असल में अस्तित्व ही नहीं है। कई तारे जिन्हें आप देखते हैं, उनका अस्तित्व ही नहीं है, मगर आपके मन में उनकी एक छवि बनती है, इसीलिए आप उन्हें जानते हैं।
Many stars that you see don't exist, but they're projected in your mind in a certain way and that's how you notice.
दूसरे शब्दों में, आप अनुभव कर सकते हैं सिर्फ़ इसका, या ये इकलौता दरवाज़ा है जिसके माध्यम से आप किसी चीज़ का अनुभव कर सकते हैं, चाहे आप खाए जाने वाले भोजन का अनुभव करना चाहते हैं, या सांस में जा रही हवा का, या अपने आसपास के लोगों का, या दुनिया का, या ब्रह्मांड का, आप उसका अनुभव सिर्फ़ उसी तरह कर सकते हैं जिस तरह ये है।
Or in other words, you only can experience this or this is the only doorway through which you can experience anything. Whether you want to experience the food that you eat or the air that you breathe or the people around you or the world around you or the cosmos, only experience it the way this is.
अगर ये बिल्कुल स्पष्ट है तो आप उसे उसके असली रूप में देख पाएँगे।
If it's very clear, you will see the way it is.
अगर इसने बहुत से रूप और आकार अपना लिए हैं तो आप उसे उतने ही अलग-अलग रूपों में देखेंगे।
If it many forms and shapes, you will see it in so many different ways.
इन दिनों मेरे ख्याल से आईने ज्यादातर समतल हो गए हैं।
These days I think largely mirrors have gotten flat, you know.
शायद अभी भी अगर आप कोई सस्ता आईना खरीदें तो आप ऐसे दिखेंगे।
You buy some cheap mirror, you will look
लेकिन अगर आप कुछ खास तरह के कॉन्केव मिरर्स खरीदें तो आप एक ही दिन में अपना वज़न कम कर सकते हैं।
But if you get certain types concave mirrors, you can definitely reduce your weight in a day. You just stand and look, you look like a
आप उसके सामने खड़े होइए, आप बिल्कुल छड़ी की तरह दिखेंगे। तो आईने आप जो हैं उसकी अलग-अलग छवियाँ दिखाते हैं।
So, the mirrors give different impressions of who you are.
मान लीजिए कि आपने हमेशा अपना चेहरा देखा है थोड़े टेढ़े मेढ़े आईने में।
Suppose you always looked at your face with a slightly distorted
थोड़े समय बाद आप मान लेंगे कि आप ऐसे ही दिखते हैं।
time, that's how you look, isn't it?
हाँ या ना? हाँ या ना?
आपको लगता है कि आप ऐसे ही दिखते हैं, क्योंकि आपने हर दिन खुद को देखा और आप ऐसे ही दिखाई दिए, और आपको लगता है कि आप ऐसे ही दिखते हैं।
You think that's how you look because every day you looked at yourself and that's how you looked and you think that's how you look.
इसी तरह आपको लगता है कि दुनिया ऐसी दिखती है, क्योंकि आपके मन में उसकी ऐसी ही छवि बनती है।
So even now, you think the world looks this way simply because that's how it's projected in your mind. If you evolve this mind to a more refined surface, that there is absolutely no any kind of wavering in it, it is a perfectly plane mirror, then it will the way it is, but upside down.
अगर आप इस मन को एक ज़्यादा शुद्ध सतह के रूप में विकसित कर सकें, जिससे उसमें बिल्कुल हलचल ना हो, वो पूरी तरह समतल दर्पण बन जाए, उसके बाद वो हर चीज़ को उसके असली रूप में दिखाएगा, मगर उल्टा।
You know, in the mirror, everything is like this.
आईने में सब कुछ उल्टा होता है।
So now you must have the intelligence to correct this without distorting it.
तो आपके अंदर उसका रूप बिगाड़े बिना उसे सुधारने की बुद्धि होनी चाहिए। देखिए, ज़्यादातर लोग एक डोसे को भी ठीक से नहीं पलट सकते।
See, most people can't turn a dosa around properly. If they try to turn the dosa around, it will become those kind of things.
अगर वो डोसे को पलटने की कोशिश करते हैं तो वो कुछ ऐसा बन जाएगा। एक तरह की स्किल की ज़रूरत होती है किसी चीज़ को उसका आकार बिगाड़े बिना पलटने के लिए।
It takes certain skill to take something like this and turn it around without distorting it.
यही समस्या हमारे मन की भी है।
So this is the problem with the mind. One thing is, already it is wavy
एक बात तो ये कि उसमें तरंगे उठती हैं या तूफ़ान आते हैं।
or choppy, whichever way you keep your mind, but it is definitely wavy.
आपने अपने मन को जैसा भी रखा हो, मगर तरंगे तो निश्चित रूप से उठती हैं।
You're seeing the world in the wavy mirror and it looks a certain way.
आप दुनिया को तरंगों वाले आईने में देख रहे हैं और ये इस तरह दिख रही है। और ज़्यादातर लोगों ने इसे पलटने की कोशिश भी नहीं की है, क्योंकि उन्हें लगता है कि ये ऐसा ही है।
And most people have never attempted to turn it around because they think that's how it is.
जब आप इसे पलटना चाहें तो एक स्तर की स्किल की ज़रूरत होती है, इसका रूप बिगाड़े बिना पलटने के लिए।
When you want to turn it around, it takes a certain amount of skill to be able to turn it around without distorting it. So you have two problems.
तो आपकी दो समस्याएँ हैं। पहली ये कि आपको आईने को समतल बनाना है, ताकि उसका रूप न बिगड़े।
One is to flatten the mirror so that it is undistorted, and now a much bigger of wanting to flip it around without any distortion.
और अब उससे बड़ा काम ये कि उसको इस तरह से पलटें कि पलटते समय उसका रूप न बिगड़े।
So that is, we have not approached that in your life yet.
आपके जीवन में अभी तक हम वहाँ नहीं पहुँचे हैं।
First is make the mirror absolutely without distortions.
पहला काम है मन की सारी विकृतियों को साफ़ करना।
We still working on that one.
हम अभी भी उसी पर काम कर रहे हैं।
Is this air very much a part of you as a life?
क्या यह हवा आपके जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है? हम्म? जो लोग कुछ नहीं कह रहे हैं, हम आपका गला घोंटने वाले हैं।
Those who do not say anything, It's… it… your life is spread all over here, isn't it?
आपका जीवन यहाँ हर जगह फैला हुआ है है ना?
This is physical.
ये भौतिक है। इस भौतिकता में भी स्थूलता और सूक्ष्मता के कई स्तर हैं, है ना?
Even in this physical, there are many levels of crudeness and subtlety, isn't it? There are gross elements in the body, there are subtler elements in this body.
शरीर में बहुत सारे स्थूल तत्व हैं, शरीर में बहुत सारे सूक्ष्म तत्व भी हैं, विचार हैं, भावनाएँ हैं, सांस में ली गई हवा है, या दूसरे शब्दों में जीवन हमेशा
There is thought, there is emotion, there is air that you breathe. Or in other words, life is always from a hardcore crudeness to many subtleties.
एक ज़बरदस्त स्थूलता से लेकर कई सूक्ष्मताओं तक होता है।
It depends how much you spread, that is how much subtlety you have in your life.
आपके जीवन की सूक्ष्मता आपके फैलाव पर निर्भर करती है।
How wide your wings spread, that much of subtlety is possible.
आपके पंख जितनी दूर तक फैलेंगे, उतनी सूक्ष्मता संभव होगी। तो अब जिसे हम आकाश कह रहे हैं, वो जीवन का एक सूक्ष्म आयाम है।
So now what we are referring to as Akasha is a subtle dimension.
अगर हम आकाश को बाहर निकाल लें तो आप ज़िंदा नहीं रह पाएँगे।
If you suck out the Akasha, you cannot exist here.
अगर हम इस हॉल से सारी हवा बाहर निकाल लें तो आप ज़िंदा नहीं रह पाएँगे।
If you suck out the air from this hall, you cannot exist here, though you cannot see it, still it is more vital than your hair, I'm sorry.
हालाँकि आप इसे देख नहीं सकते, लेकिन यह आपके बालों से ज़्यादा महत्वपूर्ण है।
माफ कीजिए, क्योंकि ज्यादा खर्च दुनिया में बालों की देखभाल के लिए बहुत पैसा खर्च किया जाता है,
Because there is more spent, there is more money spent on hair care on the planet, definitely a lot more than the brain care.
निश्चित रूप से दिमाग की देखभाल से ज्यादा। देखिए, हम किन चीजों को महत्व देते हैं।
You see where our values are.
अगर आप अपने सारे बाल नोच लें तब भी आप जी सकते हैं।
If you pull out all your hair, you can still live. If I cut your ears, you can still live.
अगर मैं आपके कान काट दूँ या आपकी नाक काट दूँ तब भी आप जी सकते हैं।
If I cut your nose, you can still live. If I just suck out this air that you cannot even see, most of the time you're not even conscious whether it exists or not.
अगर मैं इस हवा को खींच लूँ जिसे आप देख भी नहीं सकते, ज्यादातर समय आप जागरूक भी नहीं होते कि हवा है भी या नहीं। अगर मैं इस हवा को खींच लूँ तो आप एक पल के लिए भी जिंदा नहीं रह सकते, है ना?
Suck out the air, you cannot live for a moment, isn't it?
अगर हम आकाश को खींचकर निकाल लें तो आप एक पल के लिए भी जिंदा नहीं रह सकते।
Suck out the Akash, you cannot live for a moment. There is a very, you know, there's a temple in Karnataka, in southern India, uh, called the Annapurneshwari Temple.
दक्षिण भारत में कर्नाटक में एक मंदिर है जिसे अन्नपूर्णेश्वरी मंदिर कहते हैं। क्या यहां कोई कर्नाटक से है?
Anyone from Karnataka? You been to Annapurneshwari?
आप अन्नपूर्णेश्वरी गए? तो मंदिर का पिछला हिस्सा, जहां शायद ज्यादातर लोग जाते ही नहीं, क्योंकि मेरा ध्यान हमेशा कोनों की तरफ जाता है, बाकी लोग देवी के दर्शन करके खुश हो जाते हैं।
So, at the rear part of the temple where most people may not go, because I'm always poking at the nooks and corners. Others are all happy looking at the goddess. Uh, there is an inscription in Halegannada, which is the old temple of Kannada, which is over three thousand years old.
वहां तीन हजार साल पुराना एक शिलालेख है जो हल्ले कन्नड़ा यानी पुरानी कन्नड़ा भाषा में है।
There's an inscription talking about how to design an airplane in Tamil.
उस शिलालेख में बताया गया है कि हवाई जहाज कैसे बनाया जा सकता है, और वो कह रहे हैं कि आप ऐसा कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इन मशीनों को उड़ाते हैं तो इस ग्रह का ईथर डिस्टर्ब हो जाएगा।
And they're saying, you can do like this, but if you fly, it will disturb the ether of the planet. If it disturbs the Akasha, when they say Akasha don't mean space.
अगर ये आकाश को डिस्टर्ब करता है, आकाश से उनका अर्थ अंतरिक्ष या space से नहीं है।
When they…
अगर आप आकाश को डिस्टर्ब करते हैं तो लोगों के जीवन में शांति नहीं होगी।
they're saying if you disturb the Akasha, then human beings will not know peace in their life.
आकाश के अशांत होने पर मानसिक परेशानियां बहुत बढ़ जाएंगी।
Once Akasha is disturbed, then psychological disturbances will become enormous.
मुझे लगता है कि आप इसका एक जीता जागता उदाहरण हैं।
I think you're a living proof. I think there was an old movie by Manoj Kumar which showed airplanes and airplanes and the disturbance that was causing, he's glad his ears went away.
मेरे ख्याल से मनोज कुमार की एक पुरानी फिल्म थी जिसका नाम था शोर। ढेर सारे हवाई जहाज और उनके कारण इतना डिस्टर्बेंस पैदा हो रहा था और उन्हें खुशी हुई कि एक दिन उनके कानों के पर्दे फट गए। ऐसा कुछ हुआ था।
Something like that, yes?
हाँ? तो अगर हम आकाश को बाहर खींच लें तो यह भौतिक शरीर एक पल भी नहीं टिक पाएगा।
So, if we suck out the Akasha, this physical body will not exist for a moment.
तो जब हम आकाश कहते हैं तब हम पांच तत्वों की ही बात कर रहे हैं।
So when we say Akasha, we are still talking about five elements. As you yourself in the question you mentioned, among the five elements, Akash.
जैसा कि आपने खुद अपने प्रश्न में कहा कि पांच तत्वों में से एक आकाश है। तो जब हम तत्वों की बात करते हैं, हम निर्वात या space की बात नहीं कर रहे हैं, हम एक और पदार्थ की बात कर रहे हैं।
So when we say elements, we are not talking about empty space. We are talking about one more substance, like earth, like water, like air, like fire.
जैसे धरती है, जैसे पानी है, जैसे हवा है, जैसे अग्नि है।
We are talking about one more aspect of five elements.
हम पांच तत्वों के एक और आयाम के बारे में बात कर रहे हैं। तो आकाश को निर्वात या space न समझें।
So do not mistake Akash for empty space.